हेलो फ्रेंड्स माइनेम इज रभी कुमार भार्दवाज और इस पार्ट 53 और फॉक्स प्रो टुटोरियल स्टीज हम इस टुटोरियल में देखेंगे कि हम कैसे प्रोग्राम में कंडिशनल स्टेट्मेंट के रूप में होता है इसका जो फॉस्ट स्टेट्मेंट लिका जाता है वॉस का दुटोरिnant रिच्ट में करता है और जब יहां पर गंडिशनल स्ट्रीट में च्टवर घ्जब करता है को जा हम इसे ताफ से प्रfire करसका है तो इसके लिए सबसे पहले लिखेंगे input then double inverted comma में enter your age to age तो जो भी हम यहाँ पर input करेंगे age वो age जाकर इस age variable के अंदर store हो जाएगा then यहाँ पर हम condition देने के लिए लिखेंगे question mark then IFF bracket में age greater than 55 तो अगर age 55 से बड़ा होता है then condition true होगा और print करेगा your age is sorry you are a senior citizen और अगर यहाँ पर दिया गया condition false होता है then वो next step में जाएगा और यहाँ पर print करेगा you are a young citizen so guys ऐसे हम immediate if statement का use करके program में condition दे सकते हैं so guys हम इसे देखने हैं कैसे program में practically use किया सकता है तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ fox pro open करेंगे यहाँ पर हमने program बनाया है modify command program 4 तो इसको सबसे पहले open करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर हमने IFF का use करते हुए एक program बनाया है जहाँ सबसे पहले हमने screen को clear किया है इसके बाद user से input ले रहे है उसका age जो age variable के अंदर store होगा then यहाँ पर IFF और यहाँ पर कंडिशन दे रहे हैं कि जो भी age है वो 55 से greater है अगर age 55 से greater होता है then हमारा condition true होगा और वो इसके अंदर आएगा और यहाँ पर प्रेंट होगा you are a senior citizen और अगर यहाँ पर दिया गया condition false होता है then वो आगे आएगा और प्रेंट होगा you are a young person so guys हम देखने इसे कैसे run करें पर कैसा output दिखाएगा तो इसके लिए हम इसे safe करते है control plus w के साथ और इसको run करने के लिए do then file का नाम लिखकर enter करेंगे तो यहाँ बोल रहा है enter your age तो अगर हम age input करते है 55 से जादा जैसे मैंने input किया 89 then enter करूंगा तो print होगा you are a senior citizen और अगर हम इसे वापस execute करते है then मैं age दे रहा हो 43 55 से कम then enter करने पर आएगा you are a young person so guys ऐसे हम program में immediate if statement का use करके program में condition दे सकते हैं so guys hope you enjoy it and please subscribe to my channel and thank you for watching this video bye